दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Onlytopstudy चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं विज्ञान के टॉप 40 क्वेश्चन दोस्तों, जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं और अच्छे लेवल के एग्जाम में दोस्तों पूछे जाते हैं। तो आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, पूरी वीडियो को ध्यानपूर्वक देखेगा और 40 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं अपना स्कोर दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। सभी क्वेश्चन दोस्तों डायग्राम के साथ में कराने वाला हूं, तो चीज़ें बहुत ही अच्छे से समझ में भी आ जाएगी। अगर आपको सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन प्राप्त करना है तो चैनल के साथ में आज ही जुड़ जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन कर लेना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप सभी के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दोस्तों किसी भी एग्जाम के लिए मास्टर PDF Download करनी है तो आप हमारी वेबसाइट या फिर व्हाट्सअप नंबर पर विजिट कर सकते हैं और लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्रिस्टल में तंबाकू में मोजक पैदा करने वाले वायरस को किसने पृथक किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो पहले क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा डॉक्टर स्टेनली ने, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर रहेगा। आप इनको यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन आता है कि 25 डिग्री सेल्सियस पर पानी का पीएच 7 है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। जब इसे 100 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है तो पानी का पीएच क्या होगा, बढ़ेगा, घटेगा, क्या होगा दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा बिल्कुल घट जाएगा, यानी कि डिक्रीज हो जाएगा। तो राइट आंसर इज ऑप्शन दोस्तों बी हो जाएगा। अच्छा, डिक्रीज दो जगह आ गया तो कोई बात नहीं, ये डी मैं काट देता हूँ। तो ये तीन ऑप्शन में से दोस्तों बी राइट आंसर रहेगा। ऑल राइट, तो कंफ्यूज मत होइएगा। चलें अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, परिसंचरण तंत्र के बारे में सबसे पहले व्याख्या करने वाले वैज्ञानिक कौन हैं? देखिए इसको बोलते हैं दोस्तों सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। तो इसकी व्याख्या करने वाले पहले वैज्ञानिक पूछा गया है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा विलियम हार्वे, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा, ठीक है जी। और पूरा सेशन देखने के बाद में दोस्तों ये जरूर बताइएगा कि 40 में से आपने स्कोर कितना किया है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एसएससी की कर रहे हैं, रेलवे की कर रहे हैं, UP triple S C, B Ed, C E T, किसी भी एग्जाम की, अगर आप रेगुलर रहेंगे ना, नौ बज के पंद्रह मिनट पर रेगुलर वीडियो आती है, दोपहर में भी आती है, सुबह भी आती है, तो आप खुद ही इंप्रूवमेंट देखोगे अपनी GK Science Current Affairs में, ठीक है। चलिए चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, एच टू ओ अणु में हाइड्रोजन बंधों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो फटाफट आप डायग्राम को देख करके भी बता सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 4 होती है, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 4।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव है, रॉकेट का आविष्कार किसने किया था? ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहने वाला है आपका रॉबर्ट गोडियार्ड, यानी कि दोस्तों राइट आंसर सी रहेगा। ठीक है भाई, चलिए अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है दोस्तों और इमेजेस के साथ में पढ़ने में अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, दिल से लाइक करिएगा। छठा क्वेश्चन है दोस्तों, पानी में हवा का बुलबुला एक खाली स्थान की तरह कार्य करता है, तो किसकी तरह कार्य करता है दोस्तों, जल्दी से बताइएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कॉन्केव लेंस, यानी कि अवतल लेंस की तरह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा। अच्छा ये दो आ, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, पहला कॉफ क्लोन किसके द्वारा निर्मित किया गया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, आ, बिल्कुल सही है, right answer is Ian Wilmut दोस्तों राइट आंसर रहेगा। ठीक है भाई, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। एक बार यहाँ पर आप इनकी फोटो भी देख लीजिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, गुरुत्वाकर्षण के संदर्भ में जी यानी कि ये वाला जी को क्या कहा जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, देखिए जी क्या होता है, कांस्टेंट होता है, यानी कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ये फॉर्मूला भी आप लोग देख सकते हैं। ऑलराइट, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, यकृत पुराने खालिस्तान को नष्ट कर देता है। तो जल्दी से आंसर बताइएगा। बिल्कुल दोस्तों राइट आंसर रहेगा एंथ्रोसाइट्स को, ठीक है, यकृत पुराने एंथ्रोसाइट्स को नष्ट कर देता है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आप लोग यहाँ पर नोट कर लेना क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है आपका दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जब मैग्नीशियम को जलाया जाता है तो क्या बनता है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा एस, यानी कि राख बन जाती है। तो राइट आंसर सी रहेगा क्वेश्चन नंबर टेन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, सॉरी अगला क्वेश्चन आता है, लोहे का शुद्धतम रूप बताना है आपको। तो देखिए मैंने पहले भी कराया था, लोहे में आ, कार्बन की जो प्रतिशत होती है दोस्तों उससे डिसाइड होता है कि लोहा कैसा है। तो कम कार्बन की प्रतिशत होगी दोस्तों वो प्योरेस्ट फॉर्म होती है लोहे की। तो इसमें जो होता है आपका पिटवा लोहा जिसको बोलते हैं, ये प्योरेस्ट फॉर्म होती है लोहे की। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी राइट आंसर आएगा। ऑलराइट, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय मूल के एक वैज्ञानिक का नाम बताइए जो मानव इंसुलिन जीन के संश्लेषण से संबंधित थे। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल सरन नारंग जी, ये आप लोग यहाँ पर इनको देख सकते हैं, बी राइट आंसर रहेगा। और अगर आपको क्वेश्चंस दोस्तों बिल्कुल नए लग रहे हैं, रिपीटेड क्वेश्चन नहीं लग रहे हैं, तो जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, क्योंकि हम आपके लिए केवल क्वेश्चंस को रिपीट नहीं करते हैं, नए नए क्वेश्चंस लेके आने के लिए, कलेक्ट करने के लिए दोस्तों काफ़ी मेहनत लगती है, बट पूरे दिन में तीस चालीस क्वेश्चन डेली आपके लिए नए लेके आते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ इस चीज़ को कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तेरहवा क्वेश्चन है, शुद्ध पानी में हाइड्रोजन आयन सांद्रता कितनी होती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, टेन की पावर माइनस सेवन यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, दूध का पीएच मान क्या होता है? देखिए दूध का पीएच मान सभी बच्चों को पता ही होगा, ठीक है, छः से सात के बीच में यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स हो जाएगा। और अगर आपसे कर्ड का दोस्तों पीएच मान पूछा जाए, दही का पीएच मान पूछा जाए, तो वो चार से चार पॉइंट पाँच यानी कि चार से पाँच के बीच में आपको ऑप्शंस में देखने को मिल जाएगा। तो ये दोनों ही याद रखने हैं, ठीक है, दूध और दही का दोनों ही आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, खाद्य सामग्री के संदर्भ में निम्न में से कौन से पदार्थ का उपयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सोडियम बेंजोएट, यानी कि इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी पंद्रहवें क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, पॉजिट्रॉन पर चार्ज खाली स्थान पर चार्ज के बराबर है। तो देखिए ध्यान से आंसर लगाइएगा। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल पॉजिट्रॉन पर चार्ज दोस्तों प्रोटॉन के चार्ज के बराबर है, तो right answer is option A, ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर सोलह का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, क्रेस्कोग्राफ का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल जेसी बोस के द्वारा, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा दोस्तों सेवनटीन क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आता है, नाइट्रोजन के आधार पर डीएनए आरएनए से किस प्रकार भिन्न होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जरूर ध्यान से इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। राइट आंसर इज बिल्कुल सही है थाइमाइन इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा। अट्ठारहवें क्वेश्चन का right answer is option D, ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन आता है, और देखिए आप ना इस वीडियो को जरूर शेयर किया करें, क्योंकि जितनी मेहनत हम पूरे दिन में करते हैं ना वो आपको केवल और केवल मिल जाती है यहाँ पे पंद्रह से बीस मिनट में। तो कम से कम इस फ्री के कंटेंट को सपोर्ट करने के लिए अपने भाई बहन ग्रुप में जरूर शेयर कर दिया करें दोस्तों, बड़ा अच्छा लगता है। अगर ज़्यादा व्यूज़ आ जाते हैं तो हमें लगता है कि हाँ हमारी मेहनत सक्सेसफुल रही, अदरवाइज पूरे दिन की मेहनत आप पे ही डिपेंड रहती है मतलब, ठीक है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, शुष्क सेल में पाई जाने वाली ऊर्जा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा दोस्तों। शुष्क सेल में पाई जाने वाली ऊर्जा है रासायनिक यानी कि केमिकल, तो राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा। एक बार यहाँ पर आप लोग वीडियो को रोक करके देख सकते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, सन ग्लासेस कितने पावर के होते हैं? तो जो सन ग्लासेस होते हैं जिसको हम आ, दोस्तों मतलब वैसे ही पहन लेते हैं, तो वो जीरो डायोप्टर के होते हैं, यानी कि ऑप्शन ए हो जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कौन सा मोलास्का संघ का उदाहरण है? ध्यान से समझिएगा, उदाहरण पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो रहेगा ये सभी हैं दोस्तों, ठीक है ना। तो ऑक्टोपस यहाँ पर इन चारों में से अगर देखा जाए तो ऑक्टोपस इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, ये आपको याद रखना है। ऑलराइट, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग ना ये सारे नोट कर सकते हैं, क्योंकि ऑप्शन में तो और भी पूछा जा सकता है। चलिए एक बार मैं आपको फटाफट बता देता हूँ, GK और साइंस की हमारी मास्टर PDF दोस्तों अवेलेबल है, पेड PDF है हमारी ये।
अगर GK की PDF की मैं बात करूँ दोस्तों, ये एट्टी रुपीज़ की है, इसमें पच्चीस सौ क्वेश्चन है और बेहतरीन क्वेश्चन का कलेक्शन है। और ये दोस्तों हमारी सिक्सटी रुपीज़ की है। आप कोई भी एक PDF Download करके पढ़ के देखिए, अगर अच्छा कंटेंट लगे आपको, ज़बरदस्त कंटेंट लगे तो दूसरी PDF को Download कर लेना, अदरवाइज पहली PDF का भी पेमेंट आपको रिफंड कर दिया जाएगा। आप हमें व्हाट्सअप नंबर पर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। वैसे हम आप डायरेक्टली भी Download कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और आपको वेबसाइट पे भी मिल जाएगा only top study dot com पे। बाईसवां क्वेश्चन दोस्तों, मछली में वायुआशय किस रूप में कार्य करता है? तो ये होता है दोस्तों वायु वायुआशय, तो इसमें आपको बताना है किस तरीके से काम करता है। दोस्तों ये काम करता है हाइड्रोस्टेटिक ऑर्गन की तरह, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। तो इसको इंग्लिश हिंदी में भी ये बोलेंगे दोस्तों, हाइड्रोस्टेटिक अंग बोलेंगे, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है जी। चले अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, एक विमान का ब्लैक बॉक्स किस रंग का होता है? देखिए इसको बोला तो जाता है दोस्तों ब्लैक बॉक्स, बट ये किस रंग का होता है ये बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये होता है नारंगी रंग का, ठीक है, और ये नारंगी रंग का ही होता है सभी जहाज़ों में, तो ये आपको दोस्तों याद रखना है। तो राइट आंसर इज डी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से इसको याद कर लीजिए। चौबीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अर्धचालक है? तो देखिए दोस्तों, इनमें से अगर चारों में से बात करूं तो जर्मेनियम जो है ये आपका अर्धचालक है। इसका जो सिंबल होता है दोस्तों जी होता है और उसका एटॉमिक नंबर थर्टी टू होता है, ये भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहने वाला है? बिल्कुल एफ जी बेंटिंग ने दोस्तों हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्नलिखित में से किस परिघटना का प्रयोग ऑप्टिकल फाइबर में होता है? तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये भी, जल्दी से आंसर बताएगा दोस्तों। किस परिघटना का प्रयोग ऑप्टिकल फाइबर में होता है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन का, या राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, वह संसाधन जो वर्षों से निरंतर प्रयुक्त किया जाता है या प्रयुक्त किया जा सकता है, उन्हें क्या कहा जाता है? मेरे प्यारे दोस्तों उसको कहा जाता है रिन्यूएबल एनर्जी। अब इसमें विंड वाली एनर्जी आ जाती है, सोलर एनर्जी आ जाती है, हाइड्रो आ जाती है, ठीक है। तो ये ऑप्शंस में आपको अलग-अलग प्रकार से क्वेश्चन बना के पूछे जा सकते हैं। अगर आपको सारी चीज़ें ध्यान से पता है ना, पढ़ रखी है, तो आप आंसर सही कर लेंगे, अदरवाइज कहीं ना कहीं थोड़ी सी मिस्टेक इसमें कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर डी रहेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, इंसुलिन का इंजेक्शन खालिस्तान का कारण बनता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल रक्त में ग्लूकोज की कमी के कारण दोस्तों, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, decrease of glucose in blood, तो राइट आंसर बी रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, चंद्रमा का प्लान वेग क्या है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, देखिए ध्यान से एक चीज़ समझिएगा, यहाँ पे चंद्रमा का प्लान वेग पूछा गया है तो two point three eight kilometre second हो जाएगा।
अगर आपसे पृथ्वी का प्लान वेग पूछा जाता है तो वो 11.2 किलोमीटर पर सेकंड हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो पृथ्वी और दोस्तों चंद्रमा में कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे गलत आंसर अभी कमेंट बॉक्स में बताने वाले हैं। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी आयु का निर्धारण करने के कार्बन डेटिंग पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखिए, फोसिल यानी कि जीवाश्म और चट्टान दोनों के लिए ही, तो right answer is option D, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और रेडियो कार्बन डेटिंग पद्धति का उपयोग दोस्तों जीवाश्म या चट्टानों की आयु को निर्धारित निर्धारण के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हृदय की धड़कन की दर खालिस्तान हार्मोन द्वारा तेज होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है, एड्रेनालाईन हार्मोन की वजह से, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, इनमें से कौन सी एक ग्रंथि नहीं है? ध्यान से देखने के बाद आंसर लगाइएगा। दोस्तों अमाशय जो है हमारा, ये दोस्तों एक ग्रंथि नहीं है, यानी कि right answer is option B, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, महिलाओं में स्वर रज्जु, पुरुषों में स्वर रज्जु की तुलना में कितना बड़ा या छोटा होता है दोस्तों, ये आपको बताना है। एक्चुअल में इसको बोलते हैं, इसको मैं इंग्लिश में बताऊं, vocal cord in women are, ठीक है, blank then vocal cord in man. तो वोकल कॉर्ड जो पूछा गया है दोस्तों, फीमेल में बड़ा होता है छोटा होता है, कितना होता है ये आपसे पूछा गया है। देखिए अगर मैं मैन की बात करूं तो दोस्तों मैन में दोस्तों वोकल कॉर्ड जो होता है, स्वर रज्जु जो होता है वो ट्वेंटी एम एम होता है, ठीक है, ऑलराइट। और फीमेल में दोस्तों फाइव एम एम शॉर्टर होता है, यानी कि फीमेल में फिफ्टी एम एम होता है। तो ये दोनों ही आपको याद रखना है। या तो आपसे ये पूछ लिया जाएगा कि फीमेल में कितना छोटा होता है, जैसे अभी पूछा गया है, या फिर आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि फीमेल में कितना होता है और कितना बड़ा होता है और मेल में दोस्तों कितना बड़ा होता है, ठीक है, दोनों ही क्वेश्चन बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हार्मोन उत्पादन के अपने स्थान से ले जाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा रक्त के द्वारा, यानी कि ब्लड, तो राइट आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, क्षितिज के समीप सूर्य और चांद का दीर्घवृत्ति दिखाई देना किस कारण होता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अपवर्तन के कारण, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधे में पानी और कैल्शियम के अवशोषण में वृद्धि करता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बोरोन, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, वह जानवर जो यूरिक एसिड का उत्सर्जन करता है, तो वह कौन सा जानवर है दोस्तों? तो राइट आंसर इज, अच्छा ये उल्टे सीधे थोड़ा सा हो गया, तो ये छिपकली हो जाएगा, lizard is the right answer, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अग्नाश, अग्निशामक में कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कार्बन डाइऑक्साइड का, तो ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा 38 का भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्नलिखित में से कौन से अंग को परमाणु बम का, कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई।
तो कौन से अंग को दोस्तों परमाणु बम कहा जाता है? तो ध्यान से देखिएगा, लाइसोसोम जो है ना दोस्तों, ये आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे, ये सेल है हमारी, ठीक है। इसमें जो ये डॉट डॉट लगे हुए हैं ये आपके लाइसोसोम है, ठीक है। तो लाइसोसोम को दोस्तों क्या कहा जाता है? परमाणु बम कहा जाता है हमारे अंगों का, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D. अगला क्वेश्चन आता है, चूहे मरने का मारने का जहर बनाने के लिए किस रसायन का या पदार्थ का उपयोग किया जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पोटेशियम साइनाइड का, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी का, ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा, और ये आपका भाई टेस्ट क्वेश्चन है, ठीक है। मछली में वायुआसन किस रूप में कार्य करता है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। इसका आंसर सभी स्टूडेंट का आना चाहिए। और दूसरा टेस्ट का क्वेश्चन हमारा यह है कि एक विमान का ब्लैक बॉक्स किस रंग का होता है? तो इसका आंसर भी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर, ठीक है। और देखिए, अगर आप वीडियो आपको पसंद आई होगी दिल से दोस्तों लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में ग्रुप में शेयर कर देना, और सभी एग्जाम्स की PDF Download कर सकते हैं आप हमारी वेबसाइट या फिर कॉन्टैक्ट नंबर पर मैसेज करके, ठीक है, किसी भी एग्जाम की कंप्लीट तैयारी करने के लिए। और क्लासेस के टाइमिंग को नोट कर लीजिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye everyone, take care.